क्या आप भी अपनी स्किन को एकदम फ्लॉलेस करना चाहते हैं, बिना किसी दाग धब्बे, कोई acne scar, कोई मार्क, कुछ भी आपके चेहरे पर ना हो और आपका कैनवस एकदम क्लियर हो? तो आइए जानते हैं आज आपको करना क्या है। preity prerna के चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ एक ड्राई face wash प्रिपेयर कर रही हूँ, जिसके इस्तेमाल से आप अपनी स्किन को एक नई जान दे सकते हैं, एक नया टेक्सचर दे सकते हैं ऑल टुगेदर, और एक बहुत ही खूबसूरत सा ग्लो अपने चेहरे पर लेकर आ सकते हैं। देखने में ये काफ़ी साधारण सा पाउडर लग रहा है, लेकिन इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो चाहिए वो है मुलेठी पाउडर। मुलेठी का पाउडर आपकी गले के लिए जितना औषधीय है उतना ही आपकी स्किन के लिए भी है, इसीलिए एक बड़ा चम्मच मुलेठी पाउडर। और दूसरा इंग्रेडिएंट आपको लेना है कस्तूरी हल्दी। जी हाँ, ये हल्दी की ही एक वैरायटी होती है जो कि स्पेशली आपकी स्किन को बहुत ही खूबसूरत सा ग्लो देने के लिए होती है। ये खाने में काफ़ी कड़वी होती है, इसीलिए इसका खाने के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता, लेकिन इसको जब आप अपने चेहरे पर लगाते हैं तो जो ग्लो ये आपके चेहरे को देता है वो कोई भी कॉस्मेटिक इंग्रेडिएंट आपको नहीं दे सकता। जी हाँ, और देखिए आपके किचन में ही ये हल्दी रहती है, अगर नहीं है तो आप किचन हल्दी, लेकिन क्वांटिटी बहुत कम इस्तेमाल में लाएं, क्योंकि किचन की हल्दी में हल्का हल्का रंग होता है जो कि आपके चेहरे को भी हल्का पीला कर देता है, तो वो आप नहीं चाहेंगे। तीसरा इंग्रेडिएंट आपको चाहिए बेसन, यानी कि चने का आटा। एक बड़ा चम्मच आप बेसन ले सकते हैं। ये भी आपके चेहरे को क्लीन करने में, डर्ट हटाने में गजब का काम करता है। दूसरा इंग्रेडिएंट आपको चाहिए मसूर दाल। जी हाँ, मैंने मसूर की जो घर की दाल होती है उसे पीस के पाउडर बना रखा है, उसका एक बड़ा चम्मच मैंने यहाँ लिया है। अगला आपको चाहिए मुल्तानी मिट्टी। आप सभी जानते हैं कि डर्ट के लिए मुल्तानी मिट्टी मैग्नेट का काम करता है, चुंबक की तरह सब डर्ट हटा देता है। Last but not the least आपको इसमें लेना है नटमेग पाउडर, यानी कि जायफल पाउडर। ये आपको सिर्फ आधा चम्मच ही लेना है, क्योंकि इसके एप्लीकेशन से आपके चेहरे पर आपको हल्का हल्का टिकलिंग सेंसेशन महसूस होता है, जिसको कॉम्पनसेट करने के लिए आप एक बड़ा चम्मच सैंडलवुड पाउडर यानी कि चंदन का पाउडर लेंगे। I need not tell you, चंदन का पाउडर आपकी स्किन पर वो कूलिंग सेंसेशन प्रोवाइड करता है, जिससे कि आपको पता चलता है कि आपकी स्किन रिपेयर कर रही है, अपने आप को हील कर रही है। किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी जो आपकी स्किन पर है या हो सकती है, चंदन और ये पूरा ब्लेंड ऑफ पाउडर्स उसे फिक्स कर सकता है। अब आप देखें तो इस पर मौजूद जितने भी हमने पाउडर्स यूज़ किए हैं वो सभी आपकी स्किन के लिए वरदान साबित हो सकते हैं इंडिविजुअली। और यहाँ पर तो हम इनको ब्लेंड कर रहे हैं, एक सार बना रहे हैं और इन सभी का एप्लीकेशन हर दिन अपने चेहरे पर कर रहे हैं। जी हाँ, आप इस पूरे के पूरे ब्लेंड को बनाकर जब रखेंगे आप market based face washes completely भूल जाएंगे।
इसका एप्लीकेशन अपने चेहरे पर करने के लिए आप लोगों को थोड़ी मेहनत लगती है, लेकिन जो क्लीनलीनेस आपके चेहरे पर आती है वो मैं आपको चैलेंज कर सकती हूँ कि किसी भी और चीज़ के एप्लीकेशन से नहीं आ सकती। जब सभी पाउडर्स आपस में एक साथ मिल जाएं, एक सार हो जाएं, तो आप प्रेफरेबली एक कांच की बॉटल ले लीजिए जो कि एयर टाइट भी हो ताकि मॉइस्चर आसानी से अंदर ना जा सके। उसमें इस पाउडर को स्टोर कर लीजिए। देखिए, इस पाउडर का इस्तेमाल हम हर दिन करने वाले हैं, इसीलिए कोई कन्वीनियंट सी बॉटल आप देख लीजिए जिसमें आप कंफर्टेबल हैं, क्योंकि हर दिन इस्तेमाल करना है तो अगर मॉइस्चर चला गया तो इसमें लम्प्स आ सकते हैं, बाकी कोई परेशानी नहीं है। आप इसको कन्वीनियंट अनुसार किसी भी बॉटल में स्टोर करके और इसका इस्तेमाल हर दिन करेंगे। जी हाँ, इस पाउडर में वो क्षमता है कि वो आपके चेहरे से वो जो ज़िद्दी pigmentation है, वो जो acne स्कार्स हैं, पिंपल मार्क्स हैं, पिंपल होने के लिए जो डर्ट एक्यूमुलेट होता है, उन सभी को क्योर कर सकता है। इस पाउडर को देखने में आप लोग को लग रहा होगा काफ़ी साधारण सा है, लेकिन जब आप इसका इस्तेमाल अपनी स्किन के लिए करेंगे तो आप डेफिनेटली वापस आकर बोलेंगे कि प्रेरणा क्या बात बताई है। इसका एप्लीकेशन काफ़ी आसान है। आप अपने चेहरे को भिगाकर इस पाउडर को चाहे तो लेप बनाकर अपने चेहरे पर थोड़ी देर के लिए रहने दे सकते हैं और फिर सीधा वॉश कर लें, या फिर आप इससे अच्छे से अपने चेहरे को रगड़ सकते हैं as a scrub, as a massager, और फिर बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं। जब आप अपने चेहरे को वॉश ऑफ करेंगे तो आपको दिखेगा कि आपके चेहरे पर मौजूद हर प्रकार का ऑयल, हर प्रकार का डर्ट, किसी भी तरह का ज़िद्दी मार्क वो धीरे-धीरे जाने लगेगा। इसके एप्लीकेशन के बाद आपको बिल्कुल भी जो मार्केट बेस्ड face wash होता है उसकी याद नहीं आएगी और आपका फेस बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। वॉश ऑफ करने के बाद आप अपने चेहरे को बहुत अच्छे से पैड ड्राई कर लीजिए ताकि जितना भी जो मॉइस्चर है वो हट जाए, और उसके बाद आप अपनी स्किन को फ्लॉलेसली ऑब्जर्व कर सकते हैं कि वो कितनी कमाल की हो चुकी है। पर क्योंकि यहाँ पर सारे ड्राइड पाउडर हैं, आपको अपनी स्किन थोड़ी सी खुश्क महसूस हो सकती है, इसीलिए आप जो भी मॉइस्चराइज़र के लिए कंफर्टेबल हैं, मैंने यहाँ पर अपनी बनाई हुई केसर क्रीम का इस्तेमाल किया है जो कि मुझे बहुत अच्छे से सूट करती है। उसका मैं एप्लीकेशन अपने चेहरे पर कर रही हूँ। मैंने इसका एप्लीकेशन बहुत अच्छे से पूरे चेहरे पर मसाज करते हुए लगाया है और मैं तब तक मसाज करती हूँ जब तक कि ये गज़ब के इंग्रेडिएंट्स मेरी स्किन अच्छे से पी नहीं लेती। मसाज की मसाज हो जाती है, आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाती है और स्टिफ हो जाती है, जो कि हम हमेशा चाहते हैं। और जो इंग्रेडिएंट्स इस्तेमाल हो रहे हैं इस मसाजिंग के लिए वो तो आप पूछ ही नहीं मत, लेकिन ज़रूरी नहीं है अगर आपने ये क्रीम नहीं बना रखी है तो आप जिस मॉइस्चराइज़र के लिए कंफर्टेबल हैं उसका एप्लीकेशन अपनी स्किन पर, अपनी त्वचा पर कर सकते हैं। आप इस DIY face wash का इस्तेमाल बहुत अच्छे से अपनी पूरी गर्दन पर, अपने चेहरे पर, आ, किसी भी प्रकार की परेशानी को हील करने के लिए कर सकते हैं।
जब आप इसका इस्तेमाल रेगुलर बेसिस पर करेंगे, यानी कि हर दिन करेंगे, तो आपकी स्किन बहुत खूबसूरती के साथ इसके लिए रिवर्ट करेगी। इसके एप्लीकेशन के बाद मॉइस्चराइज़ करना बहुत आवश्यक है, इसीलिए मॉइस्चराइजेशन को भी उतनी ही अहमियत दीजिएगा जितना कि इस ड्राई face wash के इस्तेमाल को। तो मैं आशा करती हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ चुका है कि इसका एप्लीकेशन कितना पोटेंट है अगर इसी सीक्वेंस में किया जाए। अगर आप मॉइस्चराइज नहीं करेंगे तो आप बोलेंगे कि भाई ये तो बहुत ही डिहाइड्रेटिंग face wash है। डिहाइड्रेटिंग डेफिनेटली है, लेकिन ये नेचुरल वे में आपकी स्किन को क्लीन कर रहा है। आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पर कितना ग्रेस, कितना ग्लो आ चुका है and I am super duper duper happy. तो मैं चाहती हूँ कि मेरा परिवार भी हैप्पी हो जाए। तो do give it a try and let me know how do you find it.